जब आप कपालभाति कर रहे हैं तो कपालभाति करते समय उसकी गति क्या होनी चाहिए, किस गति के साथ सांस को अंदर खींचना चाहिए, पेट अंदर लेके जाना चाहिए, उस विषय के ऊपर आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो इसके कई सारे वेरिएशंस हैं और कई सारे तरीकों से या कई सारी चीज़ों को देखकर इसका अभ्यास किया जाता है। यदि तो किसी समस्या से पीड़ित हैं, ब्लड प्रेशर आपका ऊपर नीचे रहता है और कपालभाति करते हैं तो बहुत धीमी गति के साथ इसका अभ्यास किया जाता है। स्वस्थ हैं तो थोड़ा सा तेज़, जवान हैं तो और थोड़ा सा तेज़, मंद अग्नि है तो उसके अनुसार इसका अभ्यास किया जाता है। परंतु जिन लोगों को बहुत ज़्यादा इस चीज़ की समझ नहीं है तो वह एक सामान्य नियम लागू कर दें जिससे आपको लाभ भी होगा और हानि तो कोई होगी नहीं। लगभग दो सेकंड से दो से ढाई सेकंड में एक बार सांस अंदर छोड़ें और पेट को अंदर खींचें, जिस प्रकार से इस गति के साथ अभ्यास सामान्य रूप से कर सकते हैं। यह सामान्य गति है। और तेज़ गति क्या है ये, और धीमी गति क्या है उसको भी देख लें। यह धीमी गति है। तो तेज़ गति के साथ अभ्यास ना करें। यदि तो आप जवान व्यक्ति हैं, शरीर पूरी तरीके से स्वस्थ है तो तेज़ गति के साथ कर सकते हैं। यदि तो किसी रोग से ग्रसित हैं, पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द है, तो पहले तो इसका अभ्यास ना करें। करना चाहें तो बहुत धीरे-धीरे और धीमी गति के साथ करें। और जो लोग सामान्य हैं, कोई बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है जिनको, वह सामान्य गति के साथ अभ्यास करें तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा है। तो सामान्य गति के साथ अभ्यास करने से आपको लाभ ही होगा, किसी प्रकार की कोई हानि नहीं होगी। सामान्य गति क्या है एक बार दोबारा इसको देख लें अच्छे तरीके से। इस प्रकार से आप अभ्यास कर सकते हैं। अब कपालभाति की और भी बहुत सारी जानकारियां हैं और आपके बहुत सारे और भी प्रश्न होंगे कपालभाति को लेकर कि किसको करना चाहिए, कब करना चाहिए, सुबह करना है, शाम को करना है, भोजन कैसा, कितनी देर पहले, कितनी देर बाद करना चाहिए और कितनी बार इसका अभ्यास करना चाहिए, किसको करना चाहिए। इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाया है जिसमें कपालभाति की बहुत सारी जानकारियाँ दी गई हैं और काफ़ी लंबा वो वीडियो है। उसका लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप उस वीडियो को प्राप्त कर सकते हैं। और कपालभाति से संबंधित लगभग लगभग सभी प्रश्नों का उत्तर उस वीडियो में दिया गया है और अभ्यास करके भी आपको दिखाया गया है।